हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रिपल सी wifi study पर। आज की इस क्लास में 7 सितंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है और ये सभी प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। जिनका भी आगे ट्रिपल सी का एग्जाम होने वाला है, आप सभी इस क्लास को लास्ट तक करें और सभी बच्चे क्लास को शेयर भी करें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और आज के सभी प्रश्न हमारे पास भेजे हैं चंदन मिश्रा, रवि कर्णपाल, सोहन, अंश उपाध्याय देवरिया से, रवि राठौर शाहजहांपुर से और धर्मपाल कुमार चौहान बहराइच से। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें प्रश्न भेजे हैं। और आप लोग भी जब भी आपका एग्जाम हो अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें ताकि हम उन प्रश्नों को अपनी क्लास में डिस्कस कर पाएँ। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है और यहाँ पर आपको बताना है फेसबुक पर आईडी बनाने की न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए। मीन्स फेसबुक पर आईडी बनाने के लिए कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए। ऑप्शन दिया गया है 10 वर्ष, 12 वर्ष, 13 वर्ष या फिर 14 वर्ष। तो आप सभी को जल्दी से कमेंट बॉक्स में जवाब करना है इसका राइट आंसर क्या होगा। हमने आपको कई बार पढ़ाया है, समझाया है कि फेसबुक पर आईडी बनाने की कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए। तो कम से कम उम्र 13 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन हमारा हो जाएगा सी, कम से कम 13 वर्ष की उम्र होनी चाहिए फेसबुक पर आईडी बनाने के लिए। ठीक है, कई बार यही प्रश्न आता है कि फेसबुक चलाने के लिए कम से कम उम्र कितनी चाहिए, तो कम से कम 13 वर्ष आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा गया है 2000 रुपए के नोट का साइज कितना होता है। 2000 रुपए के नोट का साइज और कलर अधिकांश आपके एग्जाम में पूछा जाता है और इस पर हमने एक अलग से क्लास भी आपको प्रोवाइड की है जहां पर हमने सभी करेंसी के नोट और साइज के बारे में आपको बताया है। तो अगर आपने उसे नहीं देखा है उसको भी आप देख लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर पहला, छियासठ बाई एक सौ छियासठ एम एम ये साइज होता है आपके दो हज़ार रुपये के नोट का, आप सभी को ध्यान रखना है। तो ये साइज हो गया है दो हज़ार रुपये के नोट का। ठीक है, इसके बाद अगर बात करते हैं छियासठ बाई एक सौ पचास एम एम, तो ये होता है आपके फाइव हंड्रेड रुपीज़ के नोट का। अगर बात करते हैं पाँच सौ रुपये के नोट का साइज, तो आपको बता देना है छियासठ बाई एक सौ पचास एम एम हो जाएगा। यही अगर आपसे पूछते हैं दो सौ रुपये के नोट का साइज, तो क्या होगा, छियासठ बाई एक सौ छियालीस एम एम हो जाएगा। दो सौ रुपये का छियासठ बाई एक सौ छियालीस एम एम हो जाएगा। तो सभी को ध्यान रखना है। बाकी बात करते हैं अगर सौ रुपये के नोट के साइज की, तो छियासठ बाई एक सौ बयालीस एम एम हो जाएगा। तो ये सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और यही अक्सर आपके एग्जाम में आते हैं, तो ये सभी आपको पता होने चाहिए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है, भारत में चेक कितने दिन तक मान्य रहता है? आपको बताना है भारत में चेक कितने दिनों तक मान्य रहता है, वैलिड रहता है, यानी कि चेक इश्यू होने के बाद में कब तक वैलिड रहेगा। ये क्वेश्चन भी हमने आपको पहले पढ़ाया था और ये सभी क्वेश्चन आज यानी कि सात सितंबर एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, तो सभी को अच्छे से पढ़ना है। और आपको पता है आपके एग्जाम में अधिकांश क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है। बट अगर आपने सभी क्लास अच्छे से किए हैं, आपने तैयारी की है विधिवत, तो निश्चित आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। यहाँ पर क्या होगा आपका right answer option number B हो जाएगा थ्री मंथ। देखिए पहले सिक्स मंथ था लेकिन बाद में चेंज हो गया है और अब थ्री मंथ कर दिया गया है। तो भारत में चेक कितने दिनों तक मान्य रहता है, वैलिड रहता है? थ्री मंथ तक वैलिड रहता है। जारी होने के तीन माह तक वो चेक आपकी वैलिड रहती है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर में बताना है निम्न में सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है। सबसे छोटा कंप्यूटर आपको बताना है, यहाँ पर क्या होगा आपका राइट आंसर बताइए। सबसे छोटा कंप्यूटर यहाँ पर आपको बताना है, क्या होगा आपका सही जवाब। तो आपको पता है सबसे छोटा कंप्यूटर होता है आपका माइक्रो कंप्यूटर। अगर आप साइज के आधार पर कंप्यूटर का क्लासिफिकेशन करते हैं, कंप्यूटर का वर्गीकरण करते हैं, तो अगर आप सबसे छोटा देखेंगे तो कौन सा होगा, माइक्रो कंप्यूटर होगा। ये आपका सबसे छोटा कंप्यूटर होता है, माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है। ये सबसे छोटा कंप्यूटर हो गया। इसके बाद बात करते हैं तो इससे बड़ा फिर क्या होगा, मिनी कंप्यूटर होगा, यानी कि माइक्रो से बड़ा होता है मिनी कंप्यूटर। और इसके बाद अगर बात करते हैं तो फिर क्या होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर। इसके बाद में आपका सुपर कंप्यूटर होता है, सुपर कंप्यूटर, ठीक है। तो सबसे बड़ा क्या होगा हमारा, सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर होगा, उससे छोटा मैन फ्रेम कंप्यूटर होगा, उससे छोटा मिनी कंप्यूटर होगा और उससे छोटा माइक्रो कंप्यूटर होगा। यानी कि सबसे छोटा आपका माइक्रो कंप्यूटर होता है, ये सभी को ध्यान रखना है, ठीक है। यूनिवैक का पूरा नाम क्या होता है आप सभी को बताना है। यूनिवैक का फुल फॉर्म क्या होता है बताइएगा। यूनिवैक का फुल फॉर्म क्या होता है, कौन सा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, Universal automatic computer. Option number B आपका हो जाएगा यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे, बहुत सारे बच्चों के कॉल आ रहे थे कि सर ट्रिपल सी नवंबर का बैच कब से स्टार्ट करेंगे। तो आपको बता दें ट्रिपल सी नवंबर का पेड बैच हमारे एप्लीकेशन पर स्टार्ट हो जाएगा पंद्रह सितंबर से, ठीक है। और इसके लिए रजिस्ट्रेशन आपके दस सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि दस सितंबर से आप सभी रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे ट्रिपल सी नवंबर एग्जाम के बैच के लिए, ठीक है।
तो जिनका भी ट्रिपल सी का नवंबर में एग्जाम होने वाला है, आप सभी इस बैच के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, जहां पर हम आप सभी को ट्रिपल सी का कंप्लीट क्रैश कोर्स कराने वाला है, जो अभी हमने ट्रिपल सी अक्टूबर एग्जाम के लिए कराया है। सेम बैच आपके लिए यहाँ पर कराया जाएगा, जिसका रजिस्ट्रेशन 10 सितंबर से स्टार्ट होगा और बैच आपका 15 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा, जहाँ पर लिब्रे ऑफिस की थ्योरी को कम यहाँ पर कंप्लीट कराया जाएगा। यानी कि जो आपके यहाँ पर क्लास होंगे सभी के सभी चैप्टर वाइज होंगे, चैप्टर वन से चैप्टर नाइन तक के मॉक टेस्ट होंगे, साथ में लिब्रे ऑफिस की थ्योरी को यहाँ पर शामिल किया गया है। बाकी जो अभी ट्रिपल सी सितंबर में पूछे गए प्रश्न हैं तो उनका हम एक अलग से पीडीएफ रेडी करेंगे और वो पीडीएफ केवल और केवल आपके बैच में, यानी कि जो पैड बैच है उसी में आपके लिए दिया जाएगा, तो वो वहाँ पर होगा। साथ में आपका जो हमारा ई बुक है तो वो अपडेट होने के बाद इस ई बुक को भी हम आपके इस बैच में प्रोवाइड कर देंगे, जहां पर आप इसे एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। और जिनका भी अक्टूबर में एग्जाम है तो अभी भी रजिस्ट्रेशन आप लोगों के लिए हो रहे हैं। अभी तक अगर आपने उसमें एनरोल नहीं किया है तो आप ट्रिपल सी अक्टूबर एग्जाम के लिए अपने आप को एनरोल कर सकते हैं और वहाँ पर आपके लिए जो बैच होते हैं वो टाइम होता है आठ पी एम का, यानी कि आठ बजे रेगुलर आपको क्लास मिलती है, तो वहाँ पर भी अपने क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर भी हम आप सभी के लिए लिब्रे ऑफिस थ्योरी कराएंगे और जो हमारा ई बुक है उसको हमने वहाँ पर आप सभी के लिए अपलोड कर दिया है, जिससे आप लोग वहाँ से एक्सेस कर पाएंगे इसी बैच के साथ में, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको बताना है I P V four कितने बिट का होता है, I P V four address कितने बिट का होता है, कौन सा यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। देखिए I P V four आपसे पूछते हैं, कई बार आपसे I P V six पूछते हैं। तो I P V four की अगर बात करते हैं तो ये थर्टी टू बिट का होता है, बत्तीस बिट का होता है, आपको ध्यान रखना है, बत्तीस बिट का होता है। और अगर बात करते हैं I P V six की तो ये आपका एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। एक सौ अट्ठाईस बिट का आपका I P V six होता है और I P V four बत्तीस बिट का होता है, ठीक है। लिब्रे ऑफिस कैल्क में बाय डिफॉल्ट सीट कितनी होती हैं, आपको बताना है। लिब्रे ऑफिस कैल्क में बाय डिफॉल्ट सीट की संख्या कितनी होती है। देखिए जब आप लिब्रे ऑफिस कैल्क ओपन करते हैं तो वहां पर क्या होता है, एक वर्क बुक ओपन हो जाता है। क्या होता है, एक वर्क बुक ओपन हो जाता है, यानी कि और हमारा जो वर्क बुक होता है इसमें कई सारी सीट होती हैं। बट ये पूछ रहे हैं कि बाय डिफॉल्ट यानी कि जैसे आपने ओपन किया तो वहां पर अपने आप से कितनी सीट आपको मिलती हैं, तो केवल आपको एक ही सीट मिलती है। बाकी आप चाहें तो यहाँ पर एक प्लस का साइन होता है जहां से आप सीट ऐड कर सकते हैं। चलिए हम आपको लिब्रे ऑफिस कैल्क में लेकर चलते हैं, यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में हम आ चुके हैं और यहाँ पर आपको दिखाएं तो आपकी जो बाय डिफॉल्ट सीट की संख्या होती है वो आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप देखेंगे सीट वन लिखा हुआ है, मीन्स केवल एक ही सीट आपको मिलती है। अगर आपको एक और सीट ऐड करनी है तो इस प्लस वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे, सीट नंबर टू हमारी यहाँ पर ऐड हो चुकी है। ऐसे प्लस करके seat three, seat four, seat five, seat six हम ऐड कर सकते हैं। मैक्सिमम आप यहाँ पर दस हज़ार सीट ऐड कर सकते हैं।
एक सवाल और होता है कि लिब्रेऑफिस कैल्क में अगर आप कोई सीट ऐड करना चाहते हैं, इंसर्ट करना चाहते हैं, तो इसके लिए कौन से बटन पर क्लिक करना होता है, वो आपका बटन कैसा होता है, तो प्लस का बटन होता है, यानी कि प्लस के आइकन पर हमें क्लिक करना होता है, ठीक है। और क्या हम लिब्रेऑफिस कैल्क में जो सीट है उसका नाम चेंज कर सकते हैं, तो श्योर आप नाम चेंज कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये आपका ट्रू हो जाएगा अगर आपसे प्रश्न होता है कि क्या आप लिब्रेऑफिस कैल्क में सीट का नाम बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। इसके लिए हमें सीट पर राइट क्लिक करना होगा और इसके बाद यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, जहाँ से देखिए आप इंसर्ट सीट, आप सीट और भी इंसर्ट कर सकते हैं, आप सीट को डिलीट भी कर सकते हैं, आप रीनेम भी कर सकते हैं, आप मूव या कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सिलेक्ट ऑल, यहाँ से आप सभी सीट को सिलेक्ट भी कर सकते हैं, आप सीट को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि किसी एक वर्क सीट में किसी पर्टिकुलर सीट को ही लॉक कर दें, उसमें एक आप पासवर्ड लगा दें, तो आप प्रोटेक्ट कर देंगे, जब तक आप पासवर्ड नहीं डालेंगे तब तक आप उस सीट में नहीं जा पाएंगे। आप हाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से ग्रिड लाइन भी शो करा सकते हैं और टैब का कलर भी चेंज कर सकते हैं। मीन्स आपकी जो सीट है इसका कलर आप चेंज कर सकते हैं। आप टैब कलर पर जाएंगे, जो भी कलर रखना चाहते हैं वो रखेंगे, ओके करेंगे तो आप देखेंगे आप सीट टू का हमने कलर चेंज कर दिया है। ऐसे ही सीट थ्री का भी कलर आप चेंज कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगता है वो कलर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर सीट के अलग-अलग कलर भी सेट कर सकते हैं, सीट का आप स्थान भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कई सवाल अलग-अलग तरह से पूछे जाते हैं, बस इनको आपको ध्यान रखना है। पूछा गया है यूटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, what is the full name of UTR, ये आपको बताना है। तो यूटीआर का फुल फॉर्म भी हमने कई बार आपको पढ़ाया है, अगर आपने हमारे सभी क्लास कंटिन्यू किए हैं तो आपको पता होगा यूटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस। देखिए जब आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, आप चाहे एनईएफटी करें या आप आरटीजीएस करते हैं, तो वहां पर क्या होता है, एक पेमेंट आईडी मिलती है, है ना, एक यूनिक पेमेंट आईडी जनरेट हो जाती है। तो अगर आप एनईएफटी या आरटीजीएस करते हैं तो वहां पर आपको एक यूटीआर नंबर जनरेट होता है। जब आप पेमेंट करेंगे तो उसका एक यूनिक नंबर भी जनरेट होगा, जिसे हम यूटीआर नाम से जानते हैं। तो इसका मतलब होता है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर, आप इसे बोल सकते हैं, ठीक है। बाकी थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो हमारा आरटीजीएस है, जब आप आरटीजीएस करते हैं यानी कि रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट इसका फुल फॉर्म होता है, तो अगर आप आरटीजीएस किसी को करते हैं तो यूटीआर नंबर 22 डिजिट का जनरेट होता है। और अगर आप एनईएफटी से पैसे किसी को भेजते हैं यानी कि नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर इसका फुल फॉर्म होता है, और यहाँ पर जो आपका यूटीआर नंबर जनरेट होता है वो 16 डिजिट का होता है। तो कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखने होंगे। यूटीआर नंबर 22 डिजिट का कई बार ये सवाल कर देते हैं कि आरटीजीएस में यूटीआर नंबर कितने डिजिट का होता है, तब आप क्या करेंगे, तो आपको ध्यान रखना है यूटीआर अगर आपसे पूछते हैं आरटीजीएस में कितने का होता है तो 22 का होता है, एनईएफटी में कितने का होता है तो 16 का होता है, यानी कि 16 डिजिट का होता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है आईएफएससी कोड में कितने डिजिट होते हैं? अब आपको ये बताना है कि जो आपका आईएफएससी कोड होता है वो कितने डिजिट का होता है। दस, ग्यारह, तेरह, चौदह। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा, ग्यारह डिजिट का होता है। यानी कि जो आपका आईएफएससी कोड होता है वो ग्यारह डिजिट का होता है, आपको ध्यान रखना है। और इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं आपके लिए जो हमने नोट डाउन किए हैं आप सभी के लिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे ये पूछते हैं कि जो हमारा आईएफएससी कोड होता है जो 11 डिजिट का होता है, तो इसमें शुरुआत के जो चार डिजिट होते हैं वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो बैंक को, बैंक के नेम को रिप्रेजेंट करते हैं। मीन्स कौन सा बैंक है, वो एसबीआई है या फिर बीओबी है या फिर और कोई है। तो शुरुआत के जो चार डिजिट होंगे वो बैंक के नेम को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। पांचवा जो डिजिट होगा वो जीरो होगा, पांचवा डिजिट आपका जीरो होता है। और लास्ट के जो छह डिजिट होते हैं वो क्या करते हैं, ब्रांच नेम को रिप्रेजेंट करते हैं कि कौन सा ब्रांच है। तो ये भी आपको कुछ पॉइंट याद रखने होंगे, यहाँ से भी सवाल अलग-अलग तरह से आपसे पूछा जा सकता है। राइटर में फार्मूला बार को ओपन करने की शॉर्टकट की आपसे पूछी गई है। आप किस शॉर्टकट की मदद से फार्मूला बार को ओपन कर सकते हैं राइटर प्रोग्राम में। राइटर लिब्रेऑफिस का एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है, ये आपको पता होगा, पहले से हमने आपको बताया है। और अगर जिन बच्चों ने अभी तक लिब्रेऑफिस की जो प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर दी गई है उसको नहीं देखा है तो आप सभी देख लेना, वहां से भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और लिब्रेऑफिस आपको अच्छे से समझ आएगा, जहां पर राइटर, कैल्क और इम्प्रेस सभी को समझाया गया है। ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा वी, एफ टू इस्तेमाल करते हैं। राइटर में अगर आपको फार्मूला बार ओपन करनी है तो एफ टू का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ही आप लिब्रेऑफिस राइटर में आते हैं, यहाँ पर अभी आप देखेंगे राइटर प्रोग्राम में तो अभी कहीं पर भी आपको फार्मूला बार शो नहीं हो रहा है। सबसे ऊपर यहाँ पर आपका टॉप पर क्या होता है, टाइटल बार होता है। उसके बाद में क्या होता है, मेनू बार होता है। उसके बाद में क्या होता है, स्टैंडर्ड टूल बार होता है। उसके बाद में क्या होता है, फॉर्मेटिंग टूल बार होता है। और उसके बाद में यहाँ पर आपको क्या दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको रूलर नजर आ रहा होगा। बट जैसे ही हम यहाँ पर एफ टू प्रेस करते हैं तो आपने देखा यहाँ पर ये फार्मूला बार हमें शो होने लगा है। यानी कि हम लिब्रेऑफिस राइटर में फार्मूला बार को अगर शो करना चाहते हैं तो एफ टू का इस्तेमाल कर सकते हैं, और हाइड करना चाहते हैं तो आप ध्यान दीजिएगा जैसे ही हम एफ टू दबाएंगे तो ये हाइड हो जाएगा। यानी कि हाइड करने के लिए भी हमें एफ टू का इस्तेमाल करना होता है। तो ऑप्शन हमारा क्या होगा, we correct हो जाएगा। पूछा गया है निम्न में पोर्ट नंबर 80 उपयोग करता है, निम्न में से 80 पोर्ट नंबर का इस्तेमाल कौन सा, कौन करता है, बताइए क्या होगा इसमें सही जवाब। पोर्ट नंबर 80 का इस्तेमाल कौन करता है?
तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन पहला H T T P. H T T P का मतलब हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और H T T P port number 80 का इस्तेमाल करता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगले में बताना है सीपीयू के सबसे नज़दीक मेमोरी कौन सी होती है, यानी कि सीपीयू के सबसे पास मेमोरी कौन सी होती है। ऑप्शन पर आपको जवाब करना होगा, मीन्स ऑप्शन कौन सा दिया गया है पहले ये देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर रैम का ऑप्शन है, रोम का ऑप्शन है, कैसे मेमोरी है और नन ऑफ these का ऑप्शन है। तो अब आपको ये बताना है कि जो हमारा सीपीयू होता है उसके सबसे नज़दीक कौन सी मेमोरी होती है। तो सही जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कैसे मेमोरी होती है। सीपीयू के सबसे नज़दीक कैसे मेमोरी होती है। बट कभी भी अगर आपको यहाँ पर रजिस्टर का भी ऑप्शन मिल जाए तो फिर आपको रजिस्टर करेक्ट जवाब करना होगा, क्योंकि कैश के बाद फिर रजिस्टर का नंबर आता है, सीपीयू के पास रजिस्टर होता है, ठीक है। बट अगर रजिस्टर नहीं दिया रहे तो आपको कैश मेमोरी करना है, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। डीपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है सभी बच्चों को बताना है। डीपीआई का पूरा नाम बताइएगा। डीपीआई का पूरा नाम क्या होगा? डीपीआई का फुल फॉर्म होता है डॉट्स पर इंच। तो ऑप्शन हमारा पहला होगा डॉट्स पर इंच हो जाएगा राइट आंसर। और यहाँ पर पूछा है विंडोज 10 का बाय डिफॉल्ट ब्राउजर कौन सा है, यानी कि विंडोज 10 में जो बाय डिफॉल्ट ब्राउजर होता है वो कौन सा होता है। ये सवाल अधिकांश सबके एग्जाम में होता है। विंडोज 10 में जो डिफॉल्ट ब्राउजर होता है वो कौन सा होता है? गूगल क्रोम होता है, माइक्रोसॉफ्ट एज होता है, ओपेरा मिनी होता है, नन ऑफ these. चलिए जल्दी से जवाब करिए, देखते हैं कौन कौन बच्चे इसका सही जवाब करेंगे। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी, माइक्रोसॉफ्ट एज होता है आपके विंडो 10 में डिफॉल्ट ब्राउजर। यूसी ब्राउजर किस देश ने विकसित किया या किस देश ने डेवलप किया, ये कई बार पूछते हैं कि यूसी ब्राउजर किस देश का है। तो ऐसे अलग-अलग तरीके से सवाल होते हैं, आपको बताना है यूसी ब्राउजर किस देश ने डेवलप किया या विकसित किया। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चाइना ने डेवलप किया है। यानी कि यूसी ब्राउजर किस कंट्री का है, तो आंसर करना है चाइना का। आपको बताना है फर्स्ट इंटरनेट नेटवर्क कौन सा था। फर्स्ट इंटरनेट नेटवर्क कौन सा था? फर्स्ट का स्पेलिंग होता है एफ I R S T, ठीक है। तो फर्स्ट इंटरनेट नेटवर्क आपको बताना है कौन सा था। अगर आपसे ऐसे पूछें कि पहला नेटवर्क बताइएगा तो आप क्या करेंगे, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आर्पानेट। सबसे पहला जो नेटवर्क था वो आपका आर्पानेट था। तो यूएसए में डिफेंस के द्वारा तैयार किया गया था आर्पानेट, जिसका नाम रखा गया था। इसका मतलब होता है advance research project agency network. इसके बाद में एक और नेटवर्क आया जिसका नाम था एनएसएफ नेट, जिसका मतलब था नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क। तो ये भी एक नेटवर्क था, आपको ध्यान रखना है एनएसएफ नेट। तो सबसे पहला नेटवर्क की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा आरपा नेट। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। यहाँ पर आपको बताना है पांचवी पीढ़ी में निम्न में से किसका इस्तेमाल होता है। जो आपका फिफ्थ जनरेशन है आप कंप्यूटर का, इसमें किसका इस्तेमाल किया जाता है? आईसी चिप का इस्तेमाल होता है, एआई का होता है, ट्रांजिस्टर्स का होता है, नन ऑफ these. तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, या फिर यहाँ पर अगर आपको मिलता है यूएलएसआई यानी कि अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, तो भी आपको करेक्ट करना है। ठीक है, यूएलएसआई आपको मिल सकता है या फिर एआई भी आपको देखने को मिल सकता है, जो भी आपके ऑप्शन में दिया रहे ये आपको देखना पड़ेगा। तो ये फिफ्थ जनरेशन में इस्तेमाल होता है यूएलएसआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दोनों में से कोई भी आपके एग्जाम में हो सकता है। ओएसआई मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं? टोटल नंबर ऑफ लेयर की संख्या कितनी होती है आपके ओएसआई मॉडल में? ओएसआई का मतलब होता है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, और इसमें कुल लेयर की संख्या सेवन होती है, सात लेयर होती हैं आपके ओएसआई मॉडल में। और इस प्रश्न में आपको बताना है कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है, आपको ये बताना है। देखो विंडोज का ऑप्शन है, लिनक्स का ऑप्शन है, ओरेकल का ऑप्शन है और डॉस का ऑप्शन है। तो आपको पता है विंडोज भी एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स भी है, डॉस भी है, हमारा ओरेकल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। पूछा है एसएसएल द्वारा या एसएसएल का फुल फॉर्म यहाँ पर आपको बताना है। मीन्स एसएसएल का मतलब क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, क्या होगा? सिक्योर सॉकेट लेयर होता है। हमने कई बार आपको बताया है एसएसएल का मतलब होता है सिक्योर सॉकेट लेयर, आपको ध्यान रखना है। आपने देखा होगा जब आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो वहां पर एच टी टी पी दिया होता है किसी में और किसी में H T T P S दिया होता है। तो जहां पर यस दिया होता है ये सिक्योर माना जाता है और इसी में क्या होता है एसएसएल की सिक्योरिटी होती है, मीन्स सिक्योर सॉकेट लेयर होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर बताना है इक्वल पावर फाइव कामा टू का रिजल्ट कितना होगा। पावर दिया गया है और पावर फार्मूला क्या करता है, अगर ये पावर आपको देखता है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका जवाब क्या होगा आपको बताना है। देखो जब भी कभी पावर फाइव कामा टू हो इसका मतलब फाइव की पावर टू, और आपको पता है अगर फाइव की पावर टू करते हैं तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव बराबर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट हो जाएगा। जैसे हम आपको एक बार लिब्रे ऑफिस कैल्क में लेकर चलते हैं और यहाँ पर हमें क्या करना है, हमने जैसे यहाँ पे लिखा इक्वल, उसके बाद में आपने लिखा पावर, ठीक है, ब्रैकेट ओपन करते हैं, five comma two bracket close करते हैं, एंटर प्रेस करेंगे तो रिजल्ट आया ट्वेंटी फाइव। मीन्स यहाँ पर जो ये फाइव था, अब इसके ऊपर टू की पावर आ गई, ठीक है, पावर जैसे लिखा टू की पावर यहाँ पर आ जाएगी तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर थ्री कर देते हैं तो फाइव की पावर थ्री हो जाएगी, यानी कि अब यहाँ पर फाइव की मल्टीप्लाई तीन बार कर दी जाएगी तो एक सौ पच्चीस आपका जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हमारा राइट आंसर होगा। पूछा गया है ईडीआई का फुल फॉर्म क्या होता है। ईडीआई का पूरा नाम आप सभी को बताना है। इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। ईडीआई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। और इसमें बताना है कमांड इंटरप्रीटर को डैश कहा जाता है। कमांड इंटरप्रीटर को क्या कहा जाता है और किस नाम से जाना जाता है? कमांड नाम से जानते हैं, कर्नेल, सेल या प्रॉम्प्ट नाम से जाना जाता है। कमांड इंटरप्रेटर को डैश कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सेल कहा जाता है। सभी को ध्यान रखना है, ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम में बूटिंग का अर्थ क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम में बूटिंग का अर्थ आपको बताना है। बूटिंग क्या होता है? Restarting computer, install the program, power off computer, none of these. तो ऑपरेटिंग सिस्टम में बूटिंग जो शब्द होता है इसका मतलब आपको बताना है, इसका अर्थ क्या होता है। बूटिंग का मतलब होता है कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना। ऑप्शन नंबर पहला हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर जो दिए गए हैं, है ना। रीस्टार्टिंग कंप्यूटर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट होगा। फेसबुक निम्न में से किसका एक उदाहरण है, किसका एक एग्जाम्पल है? तो फेसबुक किसका एक एग्जाम्पल होता है ये आपको बताना है। ई कॉमर्स है, सोशल साइट है, एजुकेशनल साइट है या फिर इसमें से कोई नहीं। सभी को पता होगा फेसबुक हमारा कैसा है, एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, ऑप्शन बी हो जाएगा, एक सोशल साइट है। यही आपसे पूछे अमेजन कैसा है तो आपको बता देना है अमेजन आपका ई कॉमर्स हो जाएगा, फ्लिपकार्ट आपका ई कॉमर्स हो जाएगा, ओ एल एक्स आपका ई कॉमर्स हो जाएगा, क्विकर आपका ई कॉमर्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 26 में बताना है पीओएस का अर्थ क्या होता है। पीओएस का मतलब होता है, बताइएगा क्या होगा, पॉइंट ऑफ सेल। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पॉइंट ऑफ सेल। सभी को ध्यान रखना है पीओएस का मतलब पॉइंट ऑफ सेल आपका राइट आंसर है। सवाल है आपसे क्रिप्टोग्राफी क्या है या क्रिप्टोग्राफी किसे कहते हैं। क्रिप्टोग्राफी क्या है? Encryption and decryption process, cipher text, plain text या नन ऑफ these.
देखो क्रिप्टोग्राफी आपका है क्या? तो इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन का जो प्रोसेस होता है, यानी कि इनक्रिप्शन से डिक्रिप्शन और डिक्रिप्शन से इनक्रिप्शन का जो प्रोसेस होता है, इसी को क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। तो क्रिप्टोग्राफी एक प्रोसेस है किसी भी डेटा को इनक्रिप्ट करने का और उसको डिक्रिप्ट करने का। बात समझ में आ रही? जैसे मान लिया कोई टेक्स्ट है, कोई आपका एक नॉर्मल टेक्स्ट है और आपको पता है नॉर्मल टेक्स्ट जो होता है उसको हम प्लेन टेक्स्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसी को प्लेन टेक्स्ट बोला जाता है, प्लेन टेक्स्ट। और अगर आप इसको अगर आप इसको इनक्रिप्ट कर देते हैं तो इनक्रिप्ट करने की जो प्रोसेस है ना, उसी को तो क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन को क्या बोलते हैं? क्रिप्टोग्राफी बोलते हैं। तो देखो यहाँ पर टेक्स्ट हमारा ये प्लेन टेक्स्ट होता है, इसको अगर आप इनक्रिप्ट कर देते हैं तो ये क्या कहलाएगा? फिर ये आपका सिफर टेक्स्ट कहलाएगा। ये भी सवाल आपके एग्जाम में होता है कि सिफर टेक्स्ट क्या होता है। तो सिफर टेक्स्ट आपका होता है इनक्रिप्टेड वाला टेक्स्ट, यानी कि जो टेक्स्ट इनक्रिप्टेड हो गया है वो सिफर टेक्स्ट होगा, जो आपका डिक्रिप्टेड फॉर्म में होता है वो आपका प्लेन टेक्स्ट होता है, और इसी प्रोसेस को बोला जाता है क्रिप्टोग्राफी। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे पहला करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको बताना है ईईपी रोम का फुल फॉर्म। ठीक है, तो आपको बताना है ईईपी रोम का पूरा नाम क्या हो जाएगा। यहाँ पर दिया गया है, ट्रू फॉल्स में जवाब करना है। यहाँ पर दिया गया है ईईपी रोम का full form electrically erasable programmable read only memory होता है। Electrically erasable programmable read only memory होता है। क्या ये सही है? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा। यानी कि इस मेमोरी को हम इलेक्ट्रिक तरीके से डिलीट कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं। एक सवाल आपसे और हो सकता है, केवल आपसे पूछ सकते हैं ईपी रोम का मतलब बताइएगा, तो इसका मतलब क्या होता है? Erasable programmable read only memory, यानी कि इसको हम अल्ट्रा वायलेट रेज के माध्यम से इसके डेटा को डिलीट किया जा सकता है। अगर आपसे केवल पी रोम का फुल फॉर्म पूछते हैं तो आपको बता देना है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। अगर आपसे रोम का पूछते हैं तो आपको पता है रीड ओनली मेमोरी होता है। आपको बताना है डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म क्या होती है। 29 में कौन सा आपका राइट आंसर होगा? तो इसका मतलब होता है वर्ल्ड वाइड वेब, और आपको आगे वॉर्म और लगा देना है। ठीक है, आपको डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म तो पता ही होगा, वर्ल्ड वाइड वेब होता है। आगे चौथा जो आपका डब्ल्यू है इसका मतलब हो जाएगा वॉर्म, तो आपको यहाँ पे वॉर्म और ऐड कर देना होगा। निम्न में से कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस है? कौन सा इसमें से एक पॉइंटिंग डिवाइस है आपको ये बताना है। स्पीकर, कीबोर्ड, वेबकैम और जॉयस्टिक। पॉइंटिंग डिवाइस आपका कौन सा है? तो यहाँ पर करेक्ट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जॉयस्टिक हमारा एक पॉइंटिंग डिवाइस है। देखिए इनपुट डिवाइस तो है ही, इनपुट डिवाइस के साथ साथ में ऐसे डिवाइस जो पॉइंट करे किसी भी थिंग को, किसी भी चीज़ को पॉइंट करे तो उसको हम पॉइंटिंग डिवाइस बोलते हैं। जैसे आपने देखा, आपका जो माउस का एरो होता है, माउस पॉइंटर जो होता है, वो किसी ऑब्जेक्ट को क्या करता है, पॉइंट करता है। आप माउस जैसे ही चलाते हैं तो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर आपको यहाँ पर एक पॉइंटर नजर आता है। इसी प्रकार से जॉयस्टिक भी होता है जिसका अपना एक पॉइंटर होता है, यानी कि जॉयस्टिक अधिकांश आपने देखा होगा जो आपकी गेम खेलने के लिए बहुत सारी शॉप होती हैं जहाँ पर आप गेम खेलते हैं तो वहाँ पर एक जॉयस्टिक रहता है, है ना। तो ये एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है, इनपुट तो है ही, साथ में पॉइंटिंग डिवाइस भी आप इसे बोलेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट होगा। आपको बताना है अली बाबा डॉट कॉम के ऑनर कौन है, यानी कि मालिक कौन है, या ऐसे पूछ सकते हैं कि अली बाबा डॉट कॉम के फाउंडर कौन है। अगर आपसे कभी फाउंडर पूछे तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो फाउंडर भी यही हैं, कौन है? जैक डोर्सी हैं, जैक मा है, एलन ट्यूरिंग है, या इसमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जैक मा आपका राइट आंसर। कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी में निम्न में से इसका इस्तेमाल होता है, मीन्स किसका इस्तेमाल किया गया था, कंप्यूटर की थर्ड जनरेशन में किसका इस्तेमाल किया गया था, ये आपको बताना है। आईसी, वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर्स या फिर वीएलएसआई। क्या होगा इसमें राइट आंसर? ऑप्शन नंबर पहला आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट इसका फुल फॉर्म होता है। कई बार आपसे आईसी का फुल फॉर्म भी पूछते हैं, तो इंटीग्रेटेड सर्किट इसका पूरा नाम होता है। इसका इस्तेमाल कंप्यूटर की थर्ड जनरेशन में किया गया था। अब देखिए, अगर आपसे पूछें कि कंप्यूटर की फर्स्ट जनरेशन में किसका इस्तेमाल हुआ था, तो फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हुआ था। पहली में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हुआ था। सेकेंड की अगर बात करते हैं तो ट्रांजिस्टर्स का इस्तेमाल हुआ था। चौथी, अगर हम थर्ड की बात करते हैं तो आईसी का इस्तेमाल हुआ था। और चौथी की बात करते हैं तो फिर आपका वीएलएसआई का इस्तेमाल हुआ था। और पांचवी की बात करते हैं तो यूएलएसआई हो जाएगा, साथ में एआई भी जुड़ जाएगा। ये पांचवी जनरेशन में, जैसा कि अभी एक सवाल आपसे पूछा गया था, ठीक है। तो याद रखना है, यहाँ पर वीएलएसआई का मतलब होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और यूएलएसआई का फुल फॉर्म होता है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। आई होप आप सभी को पसंद आई होगी, और जिन बच्चों का कल एग्जाम है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. I hope आप सभी बहुत अच्छा करेंगे। बस आपको सभी क्लास अच्छे से देखने हैं और रिवाइज करके जाना है, ठीक है। अच्छे से अगर आप रिवाइज करके जाते हैं तो निश्चित आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। जैसा भी हो आप सभी को बताना है, और जो भी क्वेश्चन आपको याद रहे आपके एग्जाम में आप हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें कहाँ पर भेज सकते हैं, तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर, या फिर हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi study at Gmail dot com पर। और आज की इस क्लास का पीडीएफ आप सभी को हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, जिसके लिए आपको W W W dot triple C wifi dot com पर विजिट करना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, जहां से आप इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा, आप हमारे एप्लीकेशन से भी इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, बाय बाय।